नमस्कार दोस्ते, आज हम आपको बदाएंगे, कौन ओफ वीजन के बारे में, कि जब भी आप अपनी गारी चला रहे हैं, कार चला रहे हैं, बस चला रहे हैं, ठ्रक चला रहे हैं, कोई भी आप वहां चला रहे हैं, तो आप अपने आज पास की जो खत्रह है, उसको कैसे दे विर्मिकापर आपी ऊसे भापे जिस से की आप भी बच गड़ती चला रहा है ये जल्व मापने का देंट है कोन ओफ वीजन कोन ओफ वीजन एक यह चीज है कि आपका देखने का जो शम्ता है वो किस परकार से सड़क पर काम करती है आज हम उसके बारे में आपसे विचार विमर्श करेंगे कि जब आप अपने गाली की सेड्ली पर बैठी है कि तो आप की स्पीड जीरो है तो इसको अपको जोहां कि यह हैं अगर मेरे हाओं तो मुझे मेरे हाथ नहीं अब मेरे हाँ पर है मैं सामने भी देख रहा हूँ और अपने हाथ देख पा रहा हूँ अब मेरी स्पीड जो है वो जीरो है अब जैसे जैसे मेरी स्पीड बढ़ती जाएगी वैसे वैसे मेरे देखने की शंदा कम होती चली जाएगी तो इससे क्या है आप कैसे सड़क पर देखेंगे आप जब भी सड़क पर चले पहली बात आपके वहान में दोनों साइड के मिरर जो हैं शीशे जो हैं होने बहुत जरूरी हैं दोनों साइड की शीशे होने बहुत जरूरी हैं जिससे की आप अपने पीछे का ट्रैसिक देख सिंख आप चले जा रहे हैं कि आपने ने करना क्या है आप की आंकों की गुद्जा आपने अपने राइड करो यह का आपने ल्ब्ध करें आपने तो आपने पीछे भी देखा और गर्दन गुमाई तो आपने दाएं तरब भी देखा इससे क्या हुआ आपने सामने भी देखा लेफ्ट में देखा राइट भी देखा शीशे की मदद से गर्दन गुमा के आपने बाएं भी देखा शीशे की मदद से आपने पीछे भी जो जिससे की आप अपने पीछे का 360 डिग्री तक अराम से आप देख सकते हैं चाहे खत्रा 20 से आ रहा हो चाहे खत्रा 20 से आ रहा हो चाहे आपके सामने से आ रहा हो चाहे आपके खत्रा लेट से या राइट से आ रहा हो आप हर तरीके से खत्रे को देख सकते हैं इसको कहते हैं Ha выйzon यहां पर उपको दिखाए गए нас कि तीसकी स्प्रिट में आपको कितना लिए जैसे आपके इसनद पचास होई कितना दिया कितना दिया और नबे हुई तो कितना दिया आप अपनी हमेशाओं जब कभी विगारे चलाएं तो एक सेव स्पृइंट पर चलाएं जो की सड़क पर निर्धारित दी गई है इससे आप अपने आपको भी बचा सकते हैं सड़क पर दाएं बाएं से जो गलत आ रहे हैं उनको भी बचा सकते हैं इससे आप भी सुरक्षित आपके साथ चलने वाले भी सुरक्षित तो इस परकार से आप हमारी वीडियो को देखते रहें लाइक करते रहें शेयर करते रहें और अपने आपको सुरश्चित रखें और सब को सुरश्चित रखें धन्यवाद